चलिए, तो coming back to the concept which says कि मिस्टर एक्स एक स्मॉल बिजनेसमैन है, how much is he earning children? 4 lakh. और क्या ये 30,000 रुपए महीने का नौकर रख सकता है? नो, 4 लाख बेचारी कमाई है, 3,60,000 का खर्चा पाल लेगा, कैसे चलेगा? तो पॉसिबल तो नहीं है। तो सर ये अपना प्रॉफिट कैसे निकालेगा? अब ऑब्वियस सी बात है, प्रॉफिट कैसे निकालेगा वो तो बाद की बात है, हम तो बाद में बताएँगे प्रॉफिट कैसे निकालेगा, बट वो अपने अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स कैसे मैनेज करेगा। तो यहाँ पे बच्चों आपको सबसे इंपॉर्टेंट कॉम्पोजिशन क्या समझना है, हमारी जो भारत सरकार है उसके मन में भी थोड़ी सी दया भावना है। तो as per income tax act 1961 children, any business whose nature is <clears throat> of sole proprietorship, क्या होना चाहिए? सोल प्रोप्राइटरशिप नेचर अगर है आपके बिजनेस का, एंड चिल्ड्रन आपका जो टर्नओवर है, टर्नओवर का मतलब सेल्स होता है, इज लेस देन, पुराना कानून 20 लाख का था और नया कानून जो है दैट इज ऑफ 40 लाख रुपीस। और आप अगर अपने बिजनेस में children net profit of 8% as far as I remember, कभी 5% भी होता था, 8% और मोर डिक्लेयर कर रहे हैं, आई रिपीट 8% और मोर डिक्लेयर कर रहे हैं, तो you are exempt from the preparation of accounting records under double entry system. खोपड़े में बात गई चल रहा। तो अगर आप एक बिजनेसमैन हैं इंडिया में और आपका एनुअल टर्नओवर 20 लाख, पुराना रूल है, नया रूल 40 लाख है जो जीएसटी पे अप्लाई होता है, कि अगर 40 लाख से कम का टर्नओवर है, सेल है, तो आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन लेना कंपलसरी नहीं है, उससे ज्यादा का है तो GST registration is compulsory. Got it clear? पहले रूल 20 लाख रुपए का था, और अगर आप 8% से ज्यादा का नेट प्रॉफिट दिखा रहे हैं, इन सर्टेन केसेस ये 5% भी चलता है। ओके, तो आपको डबल एंट्री सिस्टम पे अकाउंटिंग रिकॉर्ड बनाने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो सर फिर हम क्या करेंगे in that case? In that case children you can prepare books of accounts using, अब मैं यहाँ पे दो बातें आपको बताऊंगा। First is called as children accounts from incomplete records, ये सही नाम है इसका, और जो गलत नाम पूरी दुनिया फॉलो करती है that is single entry system. अब सिंगल एंट्री से दो बातें लगती हैं। कुछ बच्चे सोचते हैं कि पूरे साल भर में कुल एक एंट्री करनी है बस, हमको कुछ नहीं आता है, टू तुम्हें जो समझना समझ लो, सिंगल एंट्री हो गई सर। कुछ बच्चे बोलते हैं सिंगल एंट्री का मतलब है कि सर डेबिट रिकॉर्ड होगा बस, क्रेडिट रिकॉर्ड नहीं होगा, और क्रेडिट रिकॉर्ड होगा बट डेबिट रिकॉर्ड नहीं होगा, ऐसा भी कुछ नहीं होता है। सो ये सबसे बोगस और बकवास नाम है जिससे 99% टीचर्स इस चैप्टर को पढ़ाते हैं, एकदम बकवास है children. The correct true text is accounts from incomplete records. अब इसका क्या मतलब होता है अकाउंट्स फ्रॉम इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स का, और उसे क्यों सिंगल एंट्री बोलते हैं? पहले आपको बच्चों ये समझना है, अगेन ये चीज आपका पार्ट ऑफ द सिलेबस नहीं है कि अकाउंट फ्रॉम इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स क्या होते हैं। ये ऐसा ही है कि मैंने बच्चे को बोला 25 क्वेश्चन करके ले आना और नालायक दलिद्दर 5 क्वेश्चन करके ले आया, तो उसके इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स हो गए। तो कोई भी आपको नालायकियत नहीं सिखाएगा, वो खुद सीखते हैं लोग। तो अगर आप इंडिया में हैं, you are a sole proprietor, turnover specified limit से कम है, नेट प्रॉफिट अगर आप इतना दिखा रहे हैं तो भारत सरकार कह रही है आपको पूरा डबल एंट्री प्रिंसिपल फॉलो करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उसके लिए भाई खर्चा बहुत होगा, आपको स्टाफ मेंटेन करना पड़ेगा। तो इन that case आप सिंगल एंट्री सिस्टम यूज कर लें या accounts from incomplete records use कर लें। अब सर ऐसा कैसे होगा, कैसे प्रॉफिट पता लगेगा? सब पता लगेगा, मैं हूं ना, बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं है। झटपट पहले इस कंटेंट को अपनी कॉपी में अपडेट कर लें। तो let's proceed further and understand what is accounts from incomplete records और सिंगल एंट्री सिस्टम। अगर मैं आपसे पूछूं कि आप अपने बिजनेस का नेट प्रॉफिट किस अकाउंट से पता लगाया करते थे, तो आपके पास जवाब होगा बच्चों। And what was the answer और what will be the answer? Profit and loss account, very good. And profit and loss account के पहले आप क्या बनाया करते थे बच्चों?
Trading account.
Account, very good. और कहां से ये चीजें बनाया करते थे आप? ट्रायल बैलेंस से। Is that clear? तो अभी अभी आपने कुछ अंग्रेजी में पढ़ा, क्या पढ़ा बच्चों आपने? Accounts from incomplete records. तो अब यहां पे आप समझेंगे what is meant by accounts from. Is that clear? Accounts from and what is meant by incomplete records. लिखिएगा मत, पहले मैं लिख दूं फिर आप लिखिएगा, तो ध्यान से सुनिएगा।
So what is meant by incomplete records and what is meant by accounts from? This is the part of the story जो आपको समझना है। ध्यान से सुनेंगे बात को सब लोग। चलिए, ready everybody? So what is meant by accounts from and what is meant by incomplete records? फिर से जवाब देने के लिए रेडी हो जाइए चिल्ड्रन। हम क्या बनाते थे ग्रॉस प्रॉफिट जानने के लिए?
Trading account.
Trading account, correct. और बच्चों हम क्या बनाते थे अपना नेट प्रॉफिट जानने के लिए? Very good, profit and loss account. Is that understood well? Don't write, don't write, पहले मैं लिख लूं, थोड़ी सी प्रोग्रामिंग है। और हैसियत कैसे पता लगती थी बिजनेसमैन को अपनी कि भाई मेरी फाइनेंशियल स्टेटस क्या है? क्या बनाते थे उसके लिए? बैलेंस शीट बेसिकली। समझ में आ गई बात? अब अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई ये ट्रेडिंग अकाउंट, पीएल अकाउंट और बैलेंस शीट किस चीज से बनता था, तो आपका एक ही जवाब होगा, and what is that? Excellent, trial balance. But ये तो बच्चों छोटा बिजनेसमैन है, तो ये छोटा है बट अकल का खोटा नहीं है। तो ये क्या-क्या बनाएगा मैं पहले आपको ये बता देता हूं। सबसे पहले ये बनाएगा children what is called as cash book. फिर ये बनाएगा what is called as personal accounts of debtors, and then children ये बनाएगा पर्सनल अकाउंट ऑफ डेटर्स का उल्टा क्या हो गया? क्रेडिटर्स। अब कुछ डेटर्स तो ऐसे होते हैं जो मुंहजबानी होते हैं और कुछ वो लिखा पढ़ी वाले भी होते थे। वो चैप्टर अभी पढ़ाई है लास्ट हम लोग ने। तो क्या होता था वो लिखा पढ़ी वाला डेटर? बिल्स रिसीवेबल। और वो लिखा पढ़ी वाला क्रेडिटर कौन होता था बच्चों? Very good, excellent answer, excellent answer. Thereafter ये जो बिजनेसमैन है ना बच्चों, ये बनाएगा accounts of non current assets, land and building, plant and machinery. Sir क्यों बनाएगा अभी आपको बता देता हूं। तो कितनी चीजें इसने बना ली चिल्ड्रन? कैश बुक बना ली, डेटर्स और बिल्स रिसीवेबल का अकाउंट बना लिया, कितने हो गए टोटल? तीन हो गए ना भाई, डेटर्स बिल रिसीवेबल दो और एक कैश बुक तीन। क्रेडिटर्स और बिल्स पेबल कितना हो गया मिला के? फाइव। और नॉन करंट एसेट के अकाउंट बना ली, कितना हो गया? छह। Is that clear? And he will so called refer the balance sheet of previous year. Sir क्यों रेफर करेगा? सब कुछ एक साथ बता दूँगा तो सीक्रेट क्या रहेगा भाई? तो अल्टीमेटली आपने सात चीजों को ध्यान में रखा। How many things children? Seven. कौन सी सेवन थी? Please name it. Cash book हो गया, डेटर बिल रिसीवेबल हो गया, क्रेडिटर बिल्स पेबल हो गया, non current asset and last year की बैलेंस शीट का रेफरेंस, सात समुंदर पार। अब मैं एक ऐसी बात बोलने जा रहा हूँ जिसको सुन के आप बोलेंगे सर दिमाग खराब हो गया आपका, सर पूरी तरह से आप आउट हो चुके हैं न्यू सेशन में, सर न्यू ईयर में सर पूरी तरह से बुद्धि से हिल गए हैं। अगर आपको किसी शॉप पे, किसी बिजनेस पे मैं भेज दूँ और वो शॉपकीपर आपको बिजनेसमैन ये सात चीजें दे दे और कहे बेटा मेरा ट्रेडिंग पीएल बैलेंस शीट बना के ले आओ, अगर नमस्ते इंडिया का दूध पिया तो, तो आप कहेंगे एक हमारे सर का दिमाग खराब हुआ था, वो भी यही बात करते थे और आज आप भी बहकी बहकी बातें कर रहे हैं, मौसम भी गड़बड़ हो गया है। So looking to the seven things, क्या आप ट्रेडिंग पीएल बैलेंस शीट बना सकते हैं? सर वैसे आंसर तो नो है, बट सर अब आप हैं तो बन ही जाएगा, ऐसी क्या बात है, बना सकते हैं। सिंपली स्पीकिंग आपको ट्रायल बैलेंस से ट्रेडिंग पीएल बैलेंस शीट बनाने की आदत है, बट यहाँ तो ट्रायल बैलेंस नहीं मिलने वाला भाई, क्या मिलेगा? Cash book, debtor creditor, bills payable receivable का account, non current asset, plant and machinery वगैरह, furniture fitting, land and building और बैलेंस शीट। और आपसे कहा जा रहा है ट्रेडिंग पीएल बैलेंस शीट बनाइए, हो पाएगा? नो, नहीं हो पाएगा। सो प्रयागराज सिटी से लखनऊ जा सकते हैं, is that clear? और लखनऊ से सो कॉल्ड कानपुर भी जा सकते हैं। सर ऐसे क्यों जाएँगे हम, प्रयागराज से सीधे कानपुर चले जाएँ? रास्ते में पहाड़ टूट गया है, समझ में आ गया, और रोड एकदम है ही नहीं, तो कैसे जा सकते हैं बिना लखनऊ जाए? ना ना नहीं जाना पड़ेगा, चार्टर्ड फ्लाइट यूज कर लीजिए। हमेशा वही गरीबों वाली बातें करेंगे, रोड से चलने वाली। खोपड़े में बात गई। आपने सुना होगा गैया दूध देती है, एकदम गलत है, दूध देती नहीं, दूध निकालना पड़ता उसमें से। समझ में आ गया? तो कहने का मतलब थोड़ा आउट ऑफ द पैटर्न जाके सोचिए तो बुद्धि ठिकाने लग जाएगी। घर जाना है सर, कैसे जाएँ? बड़ा आसान तरीका है भाई। सर वो मम्मी ने बोला था साढ़े नौ बजे तक आ जाना, तो तो अलाउड हो, वरना अलाउ नहीं करेंगे। हम सर नौ बज के तीस मिनट पांच सेकंड पे पहुँचे हैं सर, और अब सर घर का रूल है, अब हम घर पे मेन गेट से तो नहीं जा सकते, तो सिंपल है भाई, पड़ोसी घर में जाओ, पड़ोसी तो आवारा है एकदम, उसके घर का दरवाजा बारह बजे तक रात में खुला रहता है, फिर उसकी छत पे चढ़ जाओ, और छत पे चढ़ने से पहले एक ग्राइंडर खरीद लेना बाजार से, अपनी छत पे टाप जाना, और जो जाल लगा है ना लोहे वाला, ग्राइंडर से उसको काट के चोर स्टाइल में पहुँच जाना, घर में पहुँच गए। समझ में आ गई बात? तो भाई सिंपल भाषा में पूछें तो ये इम्पॉसिबल लग रहा है, यस और नो, बट इसको पॉसिबल कैसे बनानी है, let's see. आप मेरे को बताएँगे जो मैं आपसे पूछूँगा। What do we put in trading account children? बताइए सबसे पहले डेबिट साइड में क्या लिखते थे?
डेबिट साइड में ओपनिंग स्टॉक लिखते थे, अगर याद हो तो। कुछ लोगों की बुद्धि फिर गई है तो नहीं बता पा रहे, कोई बात नहीं, आ जाएगा आ जाएगा कुछ टाइम पे। ओपनिंग स्टॉक लिखा करते, वेरी गुड चिल्ड्रन। और क्या लिखा करते थे?
Minus
Purchases
minus
minus minus purchase return. और क्या लिखा करते थे बच्चों डेबिट में? Very good, direct expenses. Understood this? Credit में क्या लिखा करते थे जरा बताइए? Very good very good very good, एकदम भंडारा स्टाइल चल रहा है। और क्या लिखते थे बच्चों? क्लोजिंग स्टॉक। समझ में आ गया? पीएल अकाउंट की अगर बच्चों मैं बात करूँ तो पीएल अकाउंट में क्रेडिट साइड पे आप सबसे पहले क्या लिखा करते थे? ट्रेडिंग अकाउंट में डायरेक्ट इनकम सेल थी, लिख तो ली, कितनी बार लिखवाएँगे भाई? पीएल में क्रेडिट साइड में क्या लिखा करते थे चलो? ग्रॉस प्रॉफिट, और उसके बाद सारी की सारी Indirect incomes लिखा करते थे, करेक्ट?
Indirect.
अगर आपको फ्लो चार्ट याद हो तो। और डेबिट साइड में चिल्ड्रन एक वर्ड में आपको बताना है क्या लिखा करते थे हम?
Indirect
Very good, indirect expenses. इनकी चार कैटेगरीज मैंने आपको बताई थी, अगर आपको याद हो तो। क्या थी चार कैटेगरीज, सबको पता है? ऑपरेटिंग में दो होते थे, office and administrative, selling and distribution. Non operating होते थे financial expenses, non cash items, depreciation वगैरह दलिद्दर टाइप के एकदम, और अप्रोप्रिएशन होते थे। और फिर आंसर क्या आता था? Net profit. Very good very good, excellent answer. और बैलेंस शीट में तो वही अपना आलू कचालू लालू चलता था, समझ में आ गया? कचालू स्टैंड्स फॉर कैपिटल, और क्या लिखा करते थे बच्चों? लाइबिलिटीज, और क्या लिखा करते थे? असेट्स। समझ में आ गया? अब ये सारी चीजें ट्रायल बैलेंस से आपको मिला करती थी, यस और नो? पक्का? बट हमारे पास तो ट्रायल बैलेंस है ही नहीं, तो सर हम कहाँ ढूंढें इन चीजों को? बहुत आसान है चिल्ड्रन, बहुत आसान। दिमाग की बत्ती जलाएँ, मेंटोस खाए बगैर। सबसे पहले अगर मैं आपसे पूछूँ कि भाई ओपनिंग स्टॉक का मतलब जो इस ईयर के स्टार्ट में स्टॉक बचा है, कब रहा होगा वो? लास्ट ईयर के एंड में, पिछले साल क्लोजिंग स्टॉक रहा होगा। और पिछले साल जब वो क्लोजिंग स्टॉक रहा होगा चिल्ड्रन, तो लास्ट ईयर की बैलेंस शीट से आपको मिल जाएगा ये। लास्ट ईयर की बैलेंस शीट से आपको मिल जाएगा चिल्ड्रन ये। परचेज अगर आपने कैश में की है चिल्ड्रन, तो it would be available from, very good very good very good. और अगर क्रेडिट में आपने गुड्स खरीदे हैं चिल्ड्रन, तो आपको कहाँ से मिल जाएगा? क्रेडिटर्स के अकाउंट से। और क्रेडिटर्स के साथ साथ कुछ डेटा आपको बिल्स पेबल से भी मिल जाएगा। Am I correct to this?
Am I correct to this children?
Yes, sir.
पक्का? तो अब बताइए ध्यान से मेरे को, आपको परचेज मिल गया बच्चों, कैश वाला और क्रेडिट वाला भी? डायरेक्ट एक्सपेंसेस की बात करें चिल्ड्रन, तो जो एक्सपेंसेस आपने कैश में पे कर दिए वो आपको कहां से मिल जाएंगे? कैश बुक से मिल जाएंगे। उसके बाद और क्या चाहिए ट्रेडिंग अकाउंट के लिए बच्चों? सेल्स चाहिए। सेल्स कहां से मिलेंगी भाई आपको? कैश में अगर आपने सेल की है तो it would be available from cash book. Credit में सामान अगर आपने बेचा है तो आपने क्रेडिट में किसको सामान बेचा था चिल्ड्रन? डेटर्स को। तो ये डेटा कहां से उठा लेंगे हम लोग? डेटर्स से, और डेटर्स का कुछ डेटा बिल रिसीवेबल से मिल जाएगा। और भाई छोटा बिजनेस है, आप अपने शॉप या गोडाउन पे चले जाइए, आपको मिल जाएगा सो कॉल्ड बचा हुआ आपका स्टॉक। मिल गया ट्रेडिंग अकाउंट का पूरा मसाला बन जाएगा। Cash book debtor creditor account से आपका ट्रेडिंग अकाउंट चल रहा है कि नहीं बन पाएगा? अभी तो कह रहे थे नहीं बन पाएगा। तो गैया दूध देती है, दूध निकालना पड़ता है। समझ में आया कि नहीं आया? पक्का कंफर्म? वो एक बेवकूफी की कहावत है ना, practice makes the thing perfect. Yes, if you do wrong practice you will have perfection in wrong doings. Correct doings नहीं हो सकती कभी भी आपकी। तो थोड़ा सा आउट ऑफ द बॉक्स सोचिए, खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? पक्का समझ में आ गया? चलिए तो इतना झटपट कॉपी करिए, फिर हम आगे चलते हैं और आगे की बातें बताते हैं। तो ये बात सबको क्लैरिफाई हो गई ठीक से, कोई क्वेरी तो नहीं चल रहा? फिर से सुन लीजिए एक बार। तो when I say accounts from, तो I mean to say trading account, PL account, balance sheet from cash book, debtors and bills receivable, creditors and bills payable, non-current assets and balance sheet of previous year. समझ में आ गया?
Yes.
पक्का कंफर्म?
Yes.
चलिए बी क्विक टू दिस। चलिए तो ये बातें सबको क्लियर हो गई। How to prepare a trading account, taking cash book, taking debtors and bills receivable, taking creditors and bills payable. अभी इसका कोई काम नहीं था, इसका थोड़ा सा काम यहाँ पे आया था हमको। ओके नेक्स्ट, तो इसे क्यों अकाउंट्स फ्रॉम इनकम्प्लीट रिकॉर्ड बोलते हैं? तो कौन से accounts? Trading account, PL account. From what? These. समझ में आ गया? Why it is called as single entry, अभी ये भी बताऊंगा, परेशान मत होइए। चला जाए आगे चलो।
Yes, sir.
चलिए तो क्वेश्चन अराइजेस कि भाई ग्रॉस प्रॉफिट कहां से पता लगेगा? भाई सिंपल सी बात है, gross profit will be identified from trading account. Indirect incomes, I repeat children, indirect incomes, rent received, commission received, interest received, इनकी जर्नल एंट्री आती है ना सबको? क्या होती थी इनकी जर्नल एंट्री? इनकी जर्नल एंट्री क्या होती थी? Rent received, dividend received, cash account debit to rent, cash book में रिकॉर्ड होता था ये। तो कहां से आपको ये डेटा पता लगेगा चिल्ड्रन?
कैश बुक अब सर मान लीजिए कुछ इनकम अगर मिलनी बाकी है तो भाई कुछ इनकम अगर मिलनी बाकी है तो कौन सा आपका बिज़नेस अडानी अंबानी वाला है? छोटा सा बिज़नेस है, आप इस इंफॉर्मेशन को इजिली एक्सेस कर सकते हैं। खोपड़े में बात गई, खोपड़े में बात गई। सिमिलरली चिल्ड्रन सैलरी पेड की जर्नल एंट्री क्या होगी? Salary to cash wages paid की एंट्री क्या होगी? वेजेस टू कैश अक्षर सर मान लीजिए अगर चेक से पेमेंट कर रहे हैं तो भाई कैश बुक ट्रिपल कॉलम की बना लो, बैंक का डेटा भी आपको मिल जाएगा। तो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस भी आपके कहाँ से पता लग जाएँगे children? From cash book only children. और कुछ एक्सपेंसेस अगर ऐसे हैं which are yet to be paid, तो भाई छोटा सा बिज़नेस है, आपको लगभग इतना याद रहेगा ही रहेगा। सो, बच्चों टेकिंग ट्रेडिंग अकाउंट से जीपी एंड कैश बुक क्या बन जाएगा? पूरा का पूरा पीएल अकाउंट। तो अब बोलेंगे कि ट्रायल बैलेंस हो रही है? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। खोपड़े में बात गई, तो प्लीज़ इसको झटपट अपडेट कर लीजिए। अब बच्चों पीएल सबको समझ में आ गया, ट्रेडिंग समझ में आ गया। अब क्या बनाना है हमको? Balance sheet. Very good, very good. तो भाई कैपिटल हमको कहाँ से मिलेगी? वेरी सिंपल, लास्ट ईयर की जो आपने बैलेंस शीट बनाई है चिल्ड्रन, वहाँ से आपको कैपिटल मिल जाएगी। अच्छा सर मान लीजिए हमारा बिज़नेस नया है तो कोई टेंशन की बात नहीं है, कोई टेंशन की बात नहीं है। अगर आपका बिज़नेस बच्चों नया है तो आपने कैपिटल जब कंट्रीब्यूट किया तो what used to be the journal entry? Started business with cash, cash account debit to capital. तो ये cash account debit to capital left hand side पे कहीं रिकॉर्डेड होगा। कहाँ पे रिकॉर्डेड होगा? कैश बुक में। Very good. So new business होगा तो आपको कैपिटल कहाँ से पता लगेगी चिल्ड्रन? कैश बुक से पता लग जाएगी। खोपड़े में बात गई। सर लाइबिलिटीज कहाँ से पता लगेंगी? कोई टेंशन की बात नहीं है। क्रेडिटर्स के अकाउंट से क्रेडिटर्स का बैलेंस, बिल्स पेबल के अकाउंट से बिल्स पेबल का बैलेंस। अगर आपने कोई लोन वगैरह लिया है चिल्ड्रन तो money must have flown in, कहाँ रिकॉर्ड हुआ होगा जब पैसा आया तो कैश बुक के बैंक कॉलम में वगैरह वगैरह वहाँ से मिल जाएगा। हो गई आपकी लाइबिलिटीज पूरी। सर मान लीजिए कोई एक्सपेंस वगैरह आउटस्टैंडिंग है, कोई टेंशन की बात नहीं है। कौन सा आपका अडानी अंबानी वाला बिज़नेस है? अगर आपका कोई एक्सपेंस आउटस्टैंडिंग वगैरह है तो ये आपके पास इंफॉर्मेशन इजिली आ जाएगी, वहाँ से आपको पता लग जाएगा। हो गई आपकी लाइबिलिटीज भी अपडेटेड। चलिए और क्या चाहिए बच्चों आपको बैलेंस शीट में? Very good, very good. Cash balance और बैंक बैलेंस कहाँ से पता लगेगा? कैश बुक से। Excellent answer. डेटर्स का बैलेंस एंड बिल रिसीवेबल का बैलेंस कहाँ से पता लगेगा? उनके लेजर अकाउंट्स आप बना ही रहे हैं। सर वो लैंड एंड बिल्डिंग कहाँ से पता लगेगा? सर वो plant and machinery, furniture fitting, patent, copyright, goodwill, trademark वगैरह कहाँ से पता लगेगा? भाई ये सारा का सारा डेटा आपको मिलेगा so called accounts of non current asset से। हाँ क्या हुआ? ओ सॉरी, बिल रिसीवेबल लिखना था, गलती से पेबल लिख गया, वेरी सॉरी वेरी सॉरी, सही कर लेते हैं। चलिए तो बन गई बच्चों बैलेंस शीट भी। अच्छा सर, मान लीजिए कोई सो कॉल्ड प्रीपेड वगैरह है, कौन सा आपका अडानी अंबानी का बिजनेस है, आपको कुछ इंफॉर्मेशन सो कॉल्ड डायरेक्टली भी मिल जाएगी। एनी डाउट्स? मेनी डाउट्स? तो बन गया आपका बैलेंस शीट भी चिल्ड्रन। तो लोगों को कहानी समझ में आ गई, why we call it as accounts from incomplete records. तो Accounts का मतलब trading account, PL account and balance sheet. और फ्रॉम इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स में इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स का मतलब क्यों इनकम्प्लीट बोलते हैं सर इसको? भाई अगर कंप्लीट होता तो purchase account, sale account, rent account, salary account, wages account, interest account, dividend account, commission account, ये अकाउंट, वो अकाउंट, हम अकाउंट, आप अकाउंट, जूता चप्पल अकाउंट, खादी उद्योग अकाउंट, खाना पीना अकाउंट, सब कुछ बनाते। बट हम तो अपनी दुकान सात समुंदर पार से चला ले रहे हैं। तो छोटा बिजनेसमैन एक पतली सी किताब खरीदता है लेजर की और दिमाग में बनाता है जर्नल एंट्री और झटपट इन लेजर्स में पोस्टिंग कर डालता है, that's it. तो नया बिजनेस होगा फर्स्ट ईयर तो ये होगा ही नहीं आपके पास, सेकेंड ईयर से ही आपको पिछले साल की बैलेंस शीट मिलेगी। So looking at these data children, is it difficult to prepare trading PL balance sheet? No. अब कुछ बच्चे कहेंगे सर हमें क्यों पागल बनाया गया, ट्रायल बैलेंस सब्सिडरी बुक पढ़ा के सर हमें बेवकूफ समझाया क्या? बिल्कुल, इसमें कोई शक की बात ही नहीं है। समझ में आया कि नहीं आया? पक्का। तो मेरा एक फ्रेंड है, वो ब्रोकर है, तो मेरे से बोलने लग गया जो स्टॉक एक्सचेंज वाले होते हैं बड़ी सेंधमारी करते हैं सिस्टम में। मैंने क्या कह रहा, चेक करते रहते हैं कि भाई प्रॉपर ऑर्डर एग्जीक्यूट हुआ कि नहीं ट्रेड का, प्रॉपर सिक्योरिटी वगैरह जमा है, इनके पास कोई काम वाम नहीं है क्या? और मैंने यही तो काम है उनका, यही तो काम है कि भाई नियम कायदा कानून फाइनेंशियल मार्केट में ठीक से फॉलो हो रहा है या नहीं। जैसे बैंक वाले बड़े परेशान रहते हैं, हर पंद्रह दिन पे ऑडिटर मनहूस चला आता है, आरबीआई के पास कोई काम वाम नहीं है क्या? यही तो काम है उनका, आपकी बैंड बजाना। जैसे दादी माँ दिन भर मम्मी टोकती रहती, कोई काम नहीं किया उनके पास, यही काम है उनका, उनका काम ही यही है बेसिकली। समझ में आई बात? तो सर क्यों इतना ढेर सारा पढ़ाया गया था जब गरीबी की हालत में रईसी आ जाती है? भाई क्या आप हमेशा छोटा बिजनेस ही करेंगे? बड़ा बिजनेस नौकरों के भरोसे है, पब्लिक का इन्वेस्टमेंट है उसके अंदर, कानून के ढेर सारे कंप्लायंसेज हैं, फॉलो हो रहे हैं कि नहीं हो रहे, तो डबल एंट्री की जरूरत पड़ती है। बट छोटा बिजनेसमैन अपने फंड से बिजनेस कर रहा है, सेल कम है, ठीक ठाक प्रॉफिट सरकार को दिखा रहा है, तो only prepare this much to prepare these many. Okay, तो पीपल अंडरस्टूड कौन से Accounts बनेंगे? Trading PL and balance sheet. From what? Cash book, debtor creditor, bill receivable payable, non current asset और लास्ट ईयर की बैलेंस शीट। अब सर इसे Single Entry System क्यों बोला जाता है? दिमाग की बत्ती जलाएँ, मेंटोस खाए बगैर। मैं लिखूँगा कुछ नहीं, सिर्फ बोलूँगा, लेक्चर रिकॉर्ड पे आप सुन भी सकते हैं बार बार।
What is the journal entry for cash contributed into the business? Cash account debit to capital. तो कैश बुक में टू कैपिटल नजर आएगा, बट कैपिटल अकाउंट नहीं बन रहा, तो you recorded only debit aspect, credit को आपने रिकॉर्ड, इसलिए Single Entry बोलते हैं। Is that clear? What is the entry for goods bought for cash? Purchase to cash. Cash book में बाय परचेज लिखेंगे, बट क्या परचेज अकाउंट नजर आ रहा है? तो आपने सो कॉल्ड क्रेडिट रिकॉर्ड किया, डेबिट रिकॉर्ड नहीं किया। परचेज टू कैश में कैश बुक में बाय परचेज लिखा, क्रेडिट रिकॉर्डेड है, डेबिट नहीं है। समझ में आ गई बात? What is the entry for cash sale of goods? वाह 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 वाह, सेल्स अकाउंट डेबिट भी कैश एंट्री चल रही, ग्रेट, कोई बात नहीं, 2025 में भी ग्यारहवीं देना है। Cash account debit to sales, तो अगेन कैश बुक में आप क्या लिखेंगे? टू सेल्स, तो डेबिट एस्पेक्ट है बट क्रेडिट नहीं है, that's why it is called as what children. समझ गए सर? या तो क्रेडिट रिकॉर्ड करेंगे डेबिट छोड़ेंगे, या तो इसलिए इसको Single Entry बोलते हैं। बट वजह एक और भी है। What is the entry for cash received from debtor? Cash to debtor. Cash book में क्या लिखेंगे? टू डेटर। डेटर में क्या लिखेंगे? अरे सर ये तो दोनों रिकॉर्ड हो गया, इसीलिए इसको बोला जाता है अकाउंट फ्रॉम इनकम। तो Single Entry इसको इसलिए बोलते हैं because for most of the transaction debit है बट क्रेडिट गायब, क्रेडिट है बट डेबिट गायब, और कुछ के लिए दोनों है। सर ऐसा भी हो सकता है कि दोनों ही ना हो, हाँ कहीं कहीं ऐसा भी हो जाता है, तो इसीलिए आप इसे इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स बोले तो वो ज्यादा सही है। तो Single Entry में लगता है कुल एक एंट्री करूँगा साल भर में, कोई करवा लो बस, ऐसा नहीं है। कुछ लोग बताते हैं कि भाई डेबिट रिकॉर्ड करेंगे बट क्रेडिट नहीं, या क्रेडिट रिकॉर्ड करेंगे बट ऐसा नहीं है। For some transactions we have debit but not credit, for some transaction we have credit but not debit, for some we have both and for some we have, बाढ़ में जाओ ना डेबिट है ना क्रेडिट है। कहानी समझ में आ गई बच्चों? सीए सेकंड जिसको लेवल बोलते हैं इंटरमीडिएट आफ्टर फाउंडेशन, 14 से 16 नंबर का सवाल एग्जाम में आता है। कोई टीचर नहीं पढ़ाता उस लेवल पे, 90% यही बोलते हैं आपने 11वीं 12वीं में पढ़ा होगा, और 11th class के सिलेबस से ये पिछले 10 साल से गायब कर दिया गया है। तो आपको बुक में भी ऐसा कुछ नहीं मिलेगा। मैं आपको कराऊँगा क्वेश्चन, बिल्कुल टेंशन ना ले। इन सब चीजों को पहले बनवाऊँगा एक क्वेश्चन में, फिर इनसे ये बनवाऊँगा। मतलब सर अरे पहले सब्जी खरीद के लाओ बाजार से, समझ आ गया, cut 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 काट देंगे उसको और फिर उसके बाद कढ़ाई में भूनेंगे। समझे कि नहीं समझे? तो सर कितना टाइम लगेगा एक क्वेश्चन करने में? एक क्वेश्चन जब ये आया करता था एग्जाम में, ठीक ठाक दलिद्रापा अगर नहीं शो करता था क्वेश्चन तो 25 से 30 मिनट में सॉल्व होता था। और बढ़िया लेवल का क्वेश्चन जो टीचर्स करवाया करते थे वो एटलीस्ट एक से सवा घंटा भी ले लेता था।
समझ में आई बात? तो पहले आपको एक कैश बुक बनानी है, डेटर और बिल रिसीवेबल बनाना है, क्रेडिटर और बिल्स पेबल बनाना है, नॉन करंट असेट दो तीन दे देंगे उसका अकाउंट बनाओ, पिछले साल की बैलेंस शीट बनाओ। तो इससे जो आउटपुट निकलेगा वो यहाँ पे इनपुट हो जाएगा। तो अभी तक तो रेडीमेड था, बस ओढ़े और चल दिए। अब क्या है, पहले धागा खरीदो, फिर उससे सूटिंग शर्टिंग बनाओ, फिर उसको काटो थान से, फिर टेलर के यहाँ स्टिच करवाओ जाके, और फिर कपड़ा बन के तैयार होगा। तो इस मेथड को बोला जाता है चिल्ड्रन कन्वर्जन मेथड। क्या बोला जाता है? तो सब लोग झटपट लिख लें, conversion method, which is not a part of syllabus of class 11th, but अगर बच्चों नहीं पढ़ेंगे तो क्लास ट्वेल्थ में भूल जाइए कि आपको समझ में भी आएगा what is called as cash flow statement. आपका आईएससी का 10 नंबर का और सीबीएसई का 8 नंबर का चैप्टर, 6 नंबर का एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन, 1 से 2 नंबर का एमसीक्यू टाइप। आईएससी में पूरा 10 नंबर का एक क्वेश्चन आता है। समझ में आ गया? पक्का कंफर्म? चलिए, put the next heading in your copy children, computation of profits while preparing accounts from incomplete records. और इसका एक नाम और क्या है चिल्ड्रन? Single entry system. कैसे प्रॉफिट कैलकुलेट होगा? Again not a very great rocket science to understand children, एकदम आसान है, एकदम आसान, बट मजा आएगा जब आप कन्वर्जन मेथड पढ़ेंगे। चलिए, तो write down in your copies method 1, conversion method. आपको अच्छा लगे तो इसलिए लिख लीजिए नॉट इन कोर्स, और उसके बाद लिख लीजिए रेफर प्रीवियस स्लाइड, जो अभी अभी आपने देखा चिल्ड्रन। एंड then जो दो कौड़ी का मेथड सिलेबस में है, that is known as statement of affairs method.
आपने अगर कभी अपने पापा मम्मी का इनकम टैक्स रिटर्न देखा हो, पूछ मत लीजिएगा, लाइए अपना आईटीआर दिखाइए, उसके बाद हो सकता है आप आने लायक ना हो क्लास में। तो आपके पापा मम्मी किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट को या किसी इनकम टैक्स के लॉयर को पकड़ लेते होंगे, क्योंकि भाई आईटीआर यही दो लोग आपका गवर्नमेंट तक पहुँचा सकते हैं। सर डायरेक्ट नहीं कर सकते हम काम, कर सकते हैं। फिर उस केस में आपको income tax return preparer ITRP के पास जाना पड़ेगा। इनकम टैक्स रिटर्न प्रिपेयरर पाँच सौ रुपए, हजार रुपए फीस लेगा और ये काम कर देगा, क्योंकि अगर आपसे कुछ गलती हो गई तो पेनल्टी आपके ऊपर आएगी, उनके ऊपर नहीं आएगी। तो भाई जो बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं दे हायर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स। जिनका बिजनेस बहुत बड़ा भी नहीं, बहुत छोटा भी नहीं है, नॉर्मल है, कोई बहुत ज्यादा ट्रांजैक्शंस टिपिकल नहीं है, ऑडिट वगैरह का इतना टंटा नहीं है ज्यादा, तो वो इनकम टैक्स के लॉयर को पकड़ लेते हैं, वो भी एलिजिबल है कानूनन। और जो लोग भाई सैलरीड क्लास हैं, उनके मालिक ने उनकी तनख्वाह पे टैक्स काट लिया और बेचारों की कोई कमाई है नहीं, तो वो इनकम टैक्स रिटर्न नहीं भी फाइल करें तो उनका डेटा उनके एम्प्लॉयर ने पहुँचा दिया गवर्नमेंट को, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो वहाँ पे अगर आप सीए को मिलते हैं और आप एक छोटे बिजनेसमैन हैं, तो आपके पापा के चार्टर्ड अकाउंटेंट भी कुछ बुक्स ऑफ अकाउंट्स बनाने के साथ साथ ईयर एंड में कुछ कागज देते होंगे। एक उसमें ट्रायल बैलेंस होता होगा चिल्ड्रन, आप देखना चाहेंगे तो मैं आपको दिखा भी दूँगा, परेशान मत होइए। एक उसमें ट्रेडिंग एंड पीएल अकाउंट बना होता है, जिसको इनकम स्टेटमेंट भी बोलते हैं, और बैलेंस शीट की जगह आपको नजर आएगा what is called as statement of affairs. खोपड़े में बात गई, खोपड़े में बात गई, पक्का? किसी से पूछ मत कर लीजिएगा, अपनी अफेयर वाली स्टेटमेंट दिखाओ जरा, वो शादी ब्याह का अफेयर अलग होता है। Got it? तो statement of affairs balance sheet का अमेरिकन नेम है। I repeat children, balance sheet को दो नामों से जानते हैं, it is position statement and balance sheet, और दूसरा है स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स। तो अगर आप यूरोपियन कंटेंट पे जाएँ तो आपको बैलेंस शीट मिलेगा, अमेरिकन कंटेंट पे जाएँगे तो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स मिलेगा। Is that clear? पक्का? तो ये इन सिलेबस मेथड है और बड़ा आसान मेथड है कैसे आप इसमें प्रॉफिट लॉस कैलकुलेट करेंगे। तो अपनी कॉपी में बच्चों इसे लिखें और उसके बाद मैं एक फॉर्मेट बना रहा हूं, थोड़ी देर बाद आपके मुझसे आवाज निकलेगी, अरे सर ये तो हमको आता है, ये तो आपने सेशन के स्टार्ट में ही हमें पढ़ा दिया था। थोड़ा सा लोगों को याद आ रहा होगा, शायद नहीं याद आ रहा तो आ जाएगा, परेशान मत होइए। It is statement of profit and loss for the period ending, year ending कुछ भी लिख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। Visibility is okay to all children. चलिए, so we have columns here. First and foremost आप लिखेंगे बच्चों इसमें पर्टिकुलर्स, Details and amount. कुछ याद आया? प्रॉफिट निकालना सीखा था अकाउंटिंग इक्वेशन में, और मैंने आपको बताया था ऑलमोस्ट लास्ट चैप्टर में इसको पढ़ेंगे। सिक्सटी परसेंट डेटा वही है, फोर्टी परसेंट नया है। तो आप अभी पूरा चैप्टर ये एक साथ नहीं पढ़ेंगे, मैं आपको इसमें थोड़ी सी बातें पढ़ाऊँगा। Then I will switch to final accounts with adjustments. वहाँ पे जब आप एडजस्टमेंट्स पढ़ लेंगे तो वापस फिर आप इसमें आएँगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप लिखेंगे कैपिटल एट द एंड। अब पूरी तरह से याद आ गया होगा, याद आया? चलो प्लस करते थे what is called as drawings. क्यों प्लस करते थे बताया था, क्योंकि हम रिवर्स ऑर्डर में क्वेश्चन सॉल्व करें, याद आया? अगर भूल गए हो तो वाला वीडियो फिर से एक बार देख लीजिएगा, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। And then we write what is called as introductions. Drawings भी लिख सकते हैं, और अगर ड्राइंग्स लिखने में थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम है तो आप विड्रॉल भी लिख सकते हैं। इंट्रोडक्शन नहीं लिखना चाहते तो आप लिख सकते हैं additional capital. Got it? Answer आपका कुछ आता था अगर आपको याद हो तो children, what we use to call this answer as adjusted capital. अब मान लीजिए बच्चों आपकी वैल्यू सो कॉल्ड अगर पॉजिटिव आ रही है तो ऐड कर देंगे, नेगेटिव आ रही है तो क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। Got it? ध्यान से सुनिएगा, मैं इसको फिर से यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ पे लिखना चाहिए था actually. Got it? Got it? तो अगर हो सकता है प्लस ज्यादा है माइनस कम है तो your answer will be positive, और अगर माइनस वैल्यू ज्यादा है प्लस कम है तो your answer will be negative. Sir adjusted capital positive negative कुछ भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, बट मेजोरिटी केसेस में परेशान मत होइए, वो हमेशा पॉजिटिव ही रहेगा। There after आपको क्या लेस करना पड़ेगा children, capital at the beginning और स्टार्ट, कुछ भी आप लिख सकते हैं, capital at the start, this will be subtracted. और अब जो बच्चों आपका आंसर आएगा that will be called as profit और लॉस। बट अब स्टोरी में थोड़ा सा ट्विस्ट है children, before adjustments. I repeat children, profit और लॉस बिफोर एडजस्टमेंट्स। और कुछ ऑथर्स बच्चों इस प्रॉफिट को सो कॉल्ड ग्रॉस प्रॉफिट भी बोलते हैं। खोपड़े में बात गई, this profit is also called as gross profit.
समझ में आ गई बात? अब आप क्या काम करेंगे? अब चिल्ड्रन आपको कुछ चीजों को प्लस करना पड़ेगा और कुछ को माइनस। सर किसको प्लस करेंगे? बस इसी के लिए आपको पहले मैं final accounts with adjustments chapter पढ़ाऊँगा, फिर इस पे वापस आऊँगा। समझ में आ गया? तो it's just like that कि काफी जगह पे तो भाई आज तिलक है तो कल शादी बारात है, बट कुछ जगह ऐसा होता है तिलक आज हो गया, अब शादी दो महीने बाद होगी। तो आप यहाँ पे आइटम्स इंक्रीजिंग प्रॉफिट्स को प्लस करेंगे एंड बच्चों so called items decreasing profits को माइनस कर देंगे। यहाँ पे आपकी वैल्यू प्लस में भी आ सकती है as well as it could be in minus. यहाँ पे जो आंसर आएगा children, this will be called as profit और लॉस। प्लस में आया तो प्रॉफिट, माइनस में आया तो लॉस आफ्टर एडजस्टमेंट्स, और we can call it as net profit. खोपड़े में बात गई चिल्ड्रन, समझ में आ गया? चिल्ड्रन समझ में आ गया? चलिए थोड़ा सा इस पे एडजस्टमेंट फैक्टर जरा अप्लाई कर लें। ना, साइज वही सही था। चलिए बच्चों लिख दिया सबने, झटपट कंप्लीट कर लीजिए इसको। कुछ लाइंस वगैरह भी बना दीजिएगा। Just hold on children, size adjust करने के चक्कर में कुछ चीजें दाएँ बाएँ हो गई हैं। Let me mend them. चलिए तो capital at the end, then children this will be added, this will be subtracted. आपका यहाँ पे जो आंसर आएगा उसे आप क्या बोलेंगे? एडजस्टेड कैपिटल। फिर आप कैपिटल एट द स्टार्ट को माइनस करेंगे, your answer would be called as profit और लॉस बिफोर एडजस्टमेंट्स। फिर जो आइटम्स प्रॉफिट को बढ़ा रहे हैं उन्हें प्लस करिए और जो घटा रहे हैं उन्हें माइनस करिए। Your final answer could be positive और नेगेटिव।
Got it? इतना समझ में आ गया? अब बच्चे कहेंगे सर बस इतना ही काम है इसमें। नहीं, इतना काम नहीं है, काम थोड़ा ज्यादा है। और इसके बाद आपको बनाना पड़ता है what is called as balance sheet. क्या बनाना पड़ता है चलो? और बैलेंस शीट कैसे बनेगी, यहाँ पे बस एक शब्द लिखेंगे, refer the chapter financial statements. I hope so सबने बैलेंस शीट बनानी सीखी थी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स वाले चैप्टर में, पक्का?
Yes, sir.
चलिए, और एक चीज पे ध्यान देना पड़ेगा, how to calculate capital at the end children and how to calculate capital at the start. ये इंपॉर्टेंट चीज है। तो कैपिटल एट द एंड और कैपिटल एट द स्टार्ट कैसे कैलकुलेट होगा ये भी लिख लीजिए, by preparing statement of affairs. सुनाई पड़ा children? By preparing statement of affairs we'll come to know how to prepare so called statement of affairs, और उसके बाद कैसे आप उससे कैपिटल निकालेंगे। और स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बनाने बहुत आसान है, कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं होती है ये। अपडेट क्विकली चिल्ड्रन। तो I am going back to the slide children. सबको ये कहानी समझ में आ गई कि छोटा बिजनेसमैन ज्यादा खर्चे तो कर नहीं सकता, तो उसके लिए गवर्नमेंट ने थोड़े से एग्जेम्पशंस दे दिए हैं। तो जब आप cash book, debtor creditor, bills receivable payable, non current asset के अकाउंट बनाएँगे तो इजिली वहाँ से मिली हुई इंफॉर्मेशन से ट्रेडिंग पीएल बैलेंस शीट बन सकता है। Got it clear? But it is only applicable for such businessman जो मैंने आपको बताए हैं। But as far as class 11 syllabus is concern, आपके कन्वर्जन मेथड को सिलेबस से बाहर रखा गया है। आपको कौन सा मेथड पढ़ना है? स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स मेथड। क्यों बोलते हैं statement of affairs method? Because statement of affair is the other name for balance sheet. आपको क्वेश्चन असेट्स और लाइबिलिटीज दे देगा, आप असेट और लाइबिलिटी के डिफरेंस से क्या निकालना चाहते हैं? अकाउंटिंग इक्वेशन पढ़ी होगी भाई, असेट और लाइबिलिटी के डिफरेंस से क्या पता लगता है हमको? कैपिटल पता लगती है। दोनों कैपिटल्स आपको पता लग गई, withdrawal and introduction is given to us, profit आ जाएगा कि नहीं? समझ में आ गया? चलिए तो नेक्स्ट आप ओपन कर लीजिए अपने नोट्स, और यहाँ पे आपके पास कॉम्पोजिशन आ गया होगा। सबको मिल गया स्क्रीन पे कॉम्पोजिशन?
So small businesses which are in the form of sole proprietor having turnover specified by Central Board of Direct Taxes. Sir अब ये क्या है? इनकम टैक्स तो एक कानून है, सीबीडीटी एग्जीक्यूटिव बॉडी है जो ये चेक करती है कि कानून लागू सही से देश में हो रहा है या नहीं हो रहा। गॉट इट क्लियर? जैसे गवर्नमेंट ने रूल बनाया, पुलिस वाले उसको चेक करते हैं। सो, इनको ऑडिटिंग की जरूरत नहीं है क्योंकि ये अकाउंटिंग के लिए बहुत ज्यादा एक्सपेंसेस अफोर्ड नहीं कर सकते, मैन पावर इनके पास यूज होती नहीं है, ट्रेंड स्टाफ भी इनके पास नहीं है और कॉम्प्लेक्स सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग इनकी समझ में नहीं आता। तो ये क्या-क्या बनाते हैं बच्चों, आपको अभी मैंने बताया, cash book, personal account of debtors and creditors, bill receivable, bills payable account and what children, fixed asset. Sir आपने ये नहीं लिखा लास्ट ईयर की बैलेंस शीट, हमने ऊपर क्या लिखा है चिल्ड्रन, प्रिपरेशन ऑफ बुक्स। तो लास्ट ईयर की बैलेंस शीट तो बना चुकी है ना, उसका रेफरेंस चाहिए सिर्फ। अब यहाँ पे प्रॉब्लम भी है चिल्ड्रन, वापस आ जाइए स्क्रीन पे, वापस आ जाइए चिल्ड्रन, वापस आ जाइए। If you are preparing these many things children, क्या आप ट्रायल बैलेंस बना पाएँगे? हाँ सर बिल्कुल बना लेंगे, बट टैली नहीं करेगा सर, वो बना तो लेंगे बट क्यों नहीं टैली करेगा? परचेज सेल नजर आ रहा है, wages salary rent interest dividend नजर आ रहा है, कमीशन नजर आ रहा है, सेल रिटर्न परचेज रिटर्न नजर आ रहा है, तो ट्रायल बैलेंस तो बन जाएगा बट टैली नहीं करेगा। तो ये है सबसे पहला डिफेक्ट आपके Single Entry System का, डीमेरिट, कि आप ट्रायल बैलेंस प्रिपेयर नहीं कर सकते। It is incomplete. Profit loss तो निकाल सकते हैं बट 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 ध्यान से सुनिएगा, सही प्रॉफिट लॉस बच्चों तो तभी पता लगेगा when you apply which method, conversion method. ये जो दो कौड़ी का स्टेटमेंट ऑफ पीएल आपको नजर आ रहा है, क्या इससे एकदम पक्का प्रॉफिट पता लग जाएगा? काफी चीजें इसमें गायब हैं। तो प्रॉफिट और लॉस का डिटर्मिनेशन है बट इनएग्जैक्ट है चिल्ड्रन। बैलेंस शीट बना तो सकते हैं बट इस बैलेंस शीट से ये पता नहीं लगेगा एग्जैक्टली कि जो आपने डेप्रीसिएशन लिखा है वो सही है या गलत, क्योंकि ऐसे तो भाई पीएल में चीजें लिखी होती हैं डेप्रीसिएशन ऑल, आप बैलेंस शीट को क्रॉस कनेक्ट चेक कर सकते हैं, बट यहाँ पे जब पीएल है ही नहीं, क्या आप चेक कर पाएँगे? नो। क्यों नहीं है sir PL? Because profit is calculated by preparing statement of affairs, और उसके बाद आप क्या बनाते हैं सीधे, सिंपल एज दैट। तो आपके पास बैलेंस शीट के लिए कोई क्रॉस चेक नहीं है। क्या आपने अपनी असेट्स के अलावा और कोई अकाउंट बनाया क्रेडिटर वगैरह का, या आपके पास कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है जो इसको रिपोर्ट करे कि आपको जितनी असेट्स की जरूरत है आपने उतनी रखी है? बिल्कुल नहीं। आप रिलायबल फिगर्स नहीं लेके आ सकते क्योंकि ट्रेडिंग पीएल आपके पास है ही नहीं। और क्या हम अपने अकाउंट्स को ऑडिट या चेक करवा सकते हैं जब डॉक्यूमेंट्स ही नहीं है हमारे पास? Not at all. Sir इससे लग रहा है कि रोना आ रहा है सर, ये सब तो क्या है, एकदम बकवास सिस्टम है, सही वही था, बट अगेन क्या छोटा बिजनेसमैन अफोर्ड कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। तो ये सिर्फ उसके लिए बनाया गया है। तो पीपल अंडरस्टूड चलन?
पक्का? तो पर्सनल अकाउंट्स तो हम बनाते हैं डेटर्स और क्रेडिटर्स के कैश बुक बनाते हैं। सारे वाउचर्स आपको संभाल के रखने पड़ेंगे। और सिमिलैरिटी क्या है? वहाँ पे भी ट्रेडिंग पीएल बनता है बट यहाँ पे भी बनता है। बट वहाँ पे ट्रेडिंग पीएल बैलेंस शीट किस चीज़ से बनाते थे चिल्ड्रन आप? ट्रायल बैलेंस और यहाँ पे किस चीज़ से बना रहे हैं? भिखारियों वाले रिकॉर्ड से। अंडरस्टूड अंडरस्टूड एवरीबॉडी भाई? चलिए। बेनिफिट क्या है? एकदम आसान, घटिया चीज़ हमेशा आसान होती है। आपको बहुत ज़्यादा ट्रेंड स्टाफ रखने की ज़रूरत नहीं है। वन मैन शो हम ही हम है, बाकी सब चीनी कम है, पानी तो ऐसी कम हो रहा है, ज़ीरो डे आने वाला है। And it is suitable only for small concern मतलब जिनका एक फ्लोर का बिल्डिंग हो सिंगल प्रोपराइटरशिप हो। It is not rigid आप नहीं बनाना चाहते बिल रिसीवेबल का लेजर बिल्कुल मत बनाइए। सर हम उधार देते ही नहीं किसी को, लेते भी नहीं किसी से उधार। तो आपको ना डेटर्स का अकाउंट बनाना, ना बिल रिसीवेबल ना क्रेडिटर्स ना बिल्स पेबल तो ज़रूरी नहीं कि हर छोटा बिजनेसमैन इसको बनाए। चाट का दुकानदार है, डेली सवेरे आलू, तरकारी, सब्ज़ी वगैरह सब्ज़ी मंडी से कैश खरीद के लाता है। चाट वाले के आपने पाँच सौ की चाट खा ली, क्या कहेंगे? मेरे ऊपर बिल ड्रॉ कर दो, मैं एक्सेप्ट कर लेता हूँ। बिल्कुल नहीं। और इतना आप बोलेंगे, आप गर्दन पकड़ के सो कॉल्ड उसी तवे पे डाल देगा जिसमें टिकिया तल रही थी। तो क्या चाट वाले को इतनी अकाउंटिंग करने की ज़रूरत है? नो। वो तो ये देखता है भाई साल भर में कितने पैसे आए और कितने पैसे गए, पूरा बिज़नेस कैश का है, तो जो बचा है वही प्रॉफिट है। समझ में आ गई बात? कहावत सुनिए ना, जो प्राप्त है वो पर्याप्त है। चलिए, तो इसे क्यों सिंगल एंट्री बोलते हैं, अकाउंट्स फ्रॉम इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स बोलते हैं, ऑलरेडी टोल्ड you children. Differences क्या है ये भी आप समझ गए होंगे। गॉट it clear? तो इन सब पे ज़्यादा समय बर्बाद करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो कैसे प्रॉफिट लॉस मिलेगा कन्वर्जन मेथड से? ऑलरेडी बच्चों ये जो टेक्स्ट यहाँ पे लिखा हुआ है ये ऑलरेडी आप अपने हाथ से लिख चुके हैं। अब बच्चे कहेंगे सर जब था तो काहे लिखवाया हमको फालतू में, यही आपके पेरेंट्स भी बोलते हैं, कोई फायदा नहीं हुआ इनको पैदा करने से। अंडरस्टैंडिंग? तो भाई जब आप लिख लेते हैं तो काफी चीजें आपके दिमाग में चली जाती है। समझ में आ गई बच्चों बात? तो भाई ट्रेडिंग अकाउंट में opening stock, purchase, purchase done, direct expense, sale और सेल रिटर्न कहाँ से मिलेगा? एवरीबॉडी नोज this. PL में चीजें कहाँ से मिलेंगी पता है? बैलेंस शीट के लिए असेट कहाँ से मिलेगी और लाइबिलिटी कहाँ से मिलेगी ये भी आपको पता है। ओके, चलिए, और एक टैली जैसा सॉफ्टवेयर भी आपने सुना होगा, चिंता मत करिए, अभी समय निकाल लिया मैंने आपको पढ़ाने के लिए, तो मैं टैली के भी कुछ आपको लेक्चर्स दूँगा। नहीं नहीं बिल्कुल परेशान मत होइए, कोई एक्स्ट्रा फीस नहीं होगी उसकी। गॉट it clear? तो आपको बस जर्नल आना चाहिए और आप धमाका देखेंगे कि टैली सॉफ्टवेयर में कितने बढ़िया तरीके से ट्रायल बैलेंस, लेजर सब कुछ अपने आप बनता है।
सिर्फ आपको जर्नल आना चाहिए। तो सर हमको क्यों पढ़ाया जाता है, सिर्फ जर्नल ही पढ़ा दिया जाए। अब मान लिया आपने एंट्री गलत कर दी जर्नल में, कंप्यूटर को थोड़ा पता है आप एंट्री सही कर रहे हैं गलत कर रहे हैं, तो उससे आगे का डेटा भी गलत हो जाएगा। तो इसलिए आपको पूरा आउटपुट प्रोग्राम का पता होना चाहिए। ओके, तो सबसे पहले बच्चों आप स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स मेथड में क्या बनाएँगे? Statement of affairs. It is as same as balance sheet. किस लिए बनाई जाती है ये? ओपनिंग एंड क्लोजिंग कैपिटल के लिए। गॉट इट क्लियर? तो आप लेफ्ट साइड में लाइबिलिटी और राइट साइड में असेट। सर ये कुछ नया आ रहा है सर नजर, सर ये दो कॉलम हो गए। ये मेरा पढ़ाने का टेक्निक है, ये आपको दुनिया की किसी किताब में नहीं मिलेगा। हर ऑथर बोलता है दो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बनाओ, एक में पिछले साल का डेटा और एक में इस साल का। मैं क्या बोलता हूँ भाई, क्रेडिटर पिछले साल भी थे इस साल भी थे, तो दो दो बार उनका नाम लिखने की क्या जरूरत, इतनी प्रेम मोहब्बत तो है नहीं उनसे। तो इनको एक बार लिखिए, प्रीवियस ईयर की वैल्यू इस कॉलम में, करंट ईयर की इस कॉलम में। कैश इन हैंड ससुर साहब ने दो बार थोड़ा दहेज दिया हमको, तो एक बार लिखेंगे प्रीवियस शादी का ये वाला और करंट शादी का ये वाला। शादी एक ही हुई है मेरी, मैं मजाक कर रहा था आपसे। अंडरस्टैंडिंग, अंडरस्टैंडिंग समझ में आ गया? तो ये है कॉलमनर स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स, जो सिर्फ संकट मोचन जी की क्लास है, मेरे लेक्चर में आपको मिलेगा, बाकी दुनिया में कहीं नहीं मिलेगा। सर हमारे स्कूल में नंबर मिलेंगे, टीचर अकलमंद होगा तो दे देगा, दिमाग से पैदल होगा तो काट लेगा, पूछ लीजिएगा। ओके, वो कहावत है ना, मौके पे गधे को भी कजन ब्रदर बनाना पड़ता है, तो कुछ वैसा ही है। तो लेफ्ट साइड में लाइबिलिटीज लिखेंगे बच्चों, और राइट साइड में क्या लिखेंगे? Assets. Got it clear? Previous year की वैल्यू इस कॉलम में, करंट ईयर की वैल्यू इस कॉलम में। Assets were known, liabilities were known, क्या पता लग जाएगा? प्रीवियस ईयर के कैपिटल को क्या बोलेंगे हम? ओपनिंग, और करंट ईयर को Closing.
Closing.
Is that clear? और ये रिश्ता क्या कहलाता है, समझ गए आप लोग? बड़ा कलरफुल लग रहा है सर, दुनिया बेरंग हो गई थी साल भर में। सो, अब आप बनाएँगे statement of profit and loss. सबसे पहले क्या लिखेंगे? क्लोजिंग कैपिटल और capital at the end. Thereafter you will mention drawings and introduction. क्यों सर ड्राइंग्स को ऐड किया तो कैपिटल को कम करता है, ओपनिंग कैपिटल को कम करता है। हमने किससे स्टार्ट किया? उल्टा चलने वाली स्टोरी याद है सबको? देयर आफ्टर क्या मिल जाएगा आपको आंसर बच्चों? एडजस्टेड। क्या माइनस करेंगे? ओपनिंग। आंसर क्या आएगा? अभी बस आप इस चैप्टर को यहीं तक पढ़ेंगे, फिर मैं आपको फाइनल अकाउंट्स विद एडजस्टमेंट्स जब पढ़ा दूँगा तो मैं इस पे वापस आऊँगा। इज दैट क्लियर? तो जितना इस चैप्टर को अभी पढ़ना है वो हमारे अगले लेक्चर में निपट जाएगा। फिर फाइनल अकाउंट्स विद एडजस्टमेंट्स पढ़ेंगे, सो कॉल्ड द मोस्ट भयंकर डायनासोर देखा है, कोबरा स्नेक देखा है, अरे मूवीज वगैरह में देखा होगा ना, उससे भी भयंकर है। और पूरा क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस उसी चैप्टर पे बेस्ड है। अगर बच्चे ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ठीक से नहीं पढ़ा, भूल जाइए क्लास ट्वेल्थ में कुछ समझी में आएगा आपको। सब कुछ इतनी ऊपर से जाएगा, ऐसा लग रहा है कि जैसे जैगवार उड़ रहा है, आवाज तो आ रही है, नजर नहीं आ रहा। समझ में आ गई बात? चलिए, तो आज की सेवा यहीं समाप्त होती है। बैलेंस शीट अभी हम नहीं पढ़ेंगे। Got it? Next lecture we'll be doing this question children.
बस आपको एक छोटा सा होमवर्क दे रहा हूं, अगर कर पाए तो कर लीजिएगा। ये इंफॉर्मेशन अप्रैल की है चिल्ड्रन, इसको कहां पे फिल करेंगे आप? समझ में आ गया? There after ये इंफॉर्मेशन आपको नजर आ रही है मार्च 17 की, कहां फिल करेंगे? करंट ईयर फिल करके ले आएंगे। बस इतना होमवर्क कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आज की सेवाएं यहीं समाप्त होती हैं। कोई क्वेरी है तो प्लीज।